Realme X7 Max versus Realme 9 Pro Plus। तो आज की इस वीडियो के अंदर हम लोग इन दो फोन का कंपैरिजन करने वाले हैं एंड मैं आप लोगों को बताने वाला हूं कि कौन सा आप लोग के लिए बेस्ट फोन रहने वाला है इन दोनों फोन में से, क्योंकि दोनों ही फोन आपको काफी ज्यादा तगड़े मिल जाते हैं। दोनों ही फोन के अंदर आपको जो स्पेसिफिकेशन मिलती है वो भी काफी सही मिल जाती है। तो आज की इस वीडियो के अंदर मैं आपके सारे डाउट दूर करने वाला हूँ एंड आप लोग को बताने वाला हूँ कि कौन सा बेस्ट फोन रहने वाला है इन दोनों फोन में से। तो हेलो सुल्तान, मेरा नाम है केशव। आज की इस वीडियो के अंदर हम लोग जिन दो फोन का कंपेरिजन करने वाले हैं उन दो फोन का नाम मैं आप लोग को ऑलरेडी बता चुका हूँ। तो अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आएगी तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो को अपने फ्रेंड के शेयर कर लेना, हो सके तो मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लेना, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो अब करते हैं इस वीडियो को जल्दी से स्टार्ट। तो अभी सबसे पहले बात करते हैं अपने Realme 9 Pro Plus के डिस्प्ले एंड डिजाइन से। तो इस फोन में आपको एक कॉम्पैक्ट साइज का पैनल मिलता है, 6.4 इंचेस का फुल HD plus का सुपर एमोलेड पैनल, 90 हर्ट्ज के हाई रिफ्रेश रेट के साथ पंच होल मिलती है, जो आपको बैक मिलती है ग्लास की मिलती है। बैक साइड में आपको तीन कैमरे मिलते हैं। डिजाइन वाइज आपको काफी सही फोन मिल जाता है एंड जो आपको कलर चेंजिंग बैक मिलती है आपको काफी तगड़ी चीज मिल जाती है इस फोन के अंदर। वही बात करते हैं अपने Realme X7 Max की। तो इस फोन में भी आपको सेम साइज का पैनल मिलता है, 6.4 इंचेस का फुल HD plus का वही super AMOLED panel. But twist आता है कि इस फोन में आपको 90 हर्ट्ज का हाई रिफ्रेश रेट मिलता है, तो ये चीज कमाल की मिलती है। बाकी आपको पंच होल मिलती है, बट डाउनग्रेड साइड ये फोन में आपको ये मिलती है कि इस फोन में जो आपको बैक मिलती है प्लास्टिक की मिलती है। डिजाइन वाइज ये फोन आपको बस डिसेंट ही मिलता है एंड बैक साइड में आपको इस फोन में भी तीन कैमरे मिलते हैं। वैसे आप लोग मुझे कमेंट सेक्शन के अंदर बताओगे आपको इन दोनों फोन में से कौन सा फोन डिजाइन वाइज अच्छा लगा है। मेरे को पर्सनली इधर Realme 9 Pro Plus better लगा है। अभी चलते कैमरा डिपार्टमेंट की तरफ, शुरुआत करते हैं अपने 9 Pro Plus के साथ। तो इस फोन में आपको बैक साइड में तीन कैमरे मिलते हैं, 50 मेगापिक्सल जहां पर आपको Sony IMX766 का सेंसर मिलता है, जहां पर आपको OIS मिल जाता है, प्लस 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड मिलता है, प्लस पांच नहीं दो मेगापिक्सल का आपको मैक्रो शॉट मिलता है। 4K recording कर सकते हो। वहीं बात कीजिए सेल्फी की, तो इस फोन में आपको 16 मेगापिक्सल की सेल्फी मिलती है। इस फोन के कैमरे ना आपको डिसेंट मिलता है, इतने कुछ खास नहीं है, अभी ऑप्टिमाइजेशन की कमी है, बट जैसे ही यहाँ पर अपडेट वगैरह आएंगे एंड आपका कैमरा ऑप्टिमाइज हो जाएगा तो आपको काफी तगड़ा आउटपुट मिल जाएगा, क्योंकि इस फोन में जो आपको सेंसर मिलता है काफी कमाल का मिल जाता है, OIS भी मिल जाता है। हाँ वो सिर्फ नाम के लिए मिल रहा है, इतना कुछ काम कर नहीं रहा OIS, but ठीक है, मतलब छोड़ो इस बात को। बट वही बात कर लेते अपने Realme X7 Max की। तो इस फोन में आपको बैक साइड में तीन कैमरे मिलते हैं, 64 मेगापिक्सल जहां पर आपको Sony IMX682 का सेंसर मिलता है, plus 8 megapixel ultra plus 2 megapixel macro shot के लिए भी मिल जाता है। इस फोन में कमाल की चीज आपको ये मिलती है कि इस फोन से आप लोग 4K recording 60 FPS पे कर सकते हो। बाकी जो सेल्फी की तो उधर आपको 16 मेगापिक्सल की सेल्फी मिलती है। दोनों ही फोन के कैमरे आपको डिसेंट मिलते हैं। मैं एक बार ये बोलूंगा कि आप लोग कैमरा कंपेरिजन चेक कर लेना, तब आपके साइड आउट वगैरह दूर हो जाएंगे। बट ओवरऑल आपको Realme 9 Pro Plus थोड़ा सा बेटर मिल जाएगा, क्योंकि इस कैमरा सेंसर आपको अच्छा मिल जाएगा, लेटेस्ट फोन मिल जाएगा, तो अपडेट वगैरह लंबे टाइम तक मिलेंगे जिसमें की कैमरा इंप्रूवमेंट होती रहेगी, तो ये चीज कमाल की है। एंड जो आपको इस फोन के अंदर एक तगड़ी चीज मिलती है वो आपको OIS भी मिलती है। हाँ वो थोड़ा काम नहीं करता तो वो थोड़ा इधर उधर हो जाता है, मतलब दिक्कत ही है कि वो ठीक से इधर उधर नहीं हो पा रहा, बट ठीक है, इधर आपको OIS मिलता है, नाम के लिए मिल रहा है, वो काम नहीं कर पा रहा, तो ये आपको चीज पता होनी चाहिए। बात करते हैं प्रोसेसर की, अपने Realme 9 Pro Plus के साथ शुरुआत करते हैं। तो इधर आपको मिलता है MediaTek Dimensity 920 का प्रोसेसर, जो आपको 5G processor मिलता है, 6 nm का प्रोसेसर है, कोर का प्रोसेसर है, माली G68 का आपको GPU मिलता है। वही बात करते हैं अपने Realme X7 Max की, तो इस फोन में आपको मिलता है MediaTek Dimensity 1000 का प्रोसेसर जो अगेन आपको एक फाइव जी प्रोसेसर मिलता है, सिक्स एन एम का प्रोसेसर कोर का प्रोसेसर है, माली जी सेवेंटी सेवन का आपको जीपीयू मिलता है। देखो प्रोसेसर डिपार्टमेंट में अपना क्लियर कट विनर हो जाता है Realme X7 Max। तो अगर आप लोग को गेमिंग वगैरह करनी है तो आप लोग Realme X7 Max को डेफिनेटली बाय कर सकते हो, मतलब गेमिंग वाइज ओपी फोन आपको मिलता है, क्योंकि इस फोन में आपको यूएफएस 3.1 का स्टोरेज टाइप भी मिलता है जो गेमिंग के अंदर आपके चार चांद लगाने वाला है। वही बात करते हैं अपने Realme 9 Pro Plus की, तो इस फोन में आपको मिलती है चार हज़ार पाँच सौ एम एच की बैटरी, टाइप सी का पोर्ट मिलता है। ये फोन आपकी सिक्सटी वोट की फास्ट चार्जिंग सपोर्ट करता है एंड आपको सिक्सटी वोट का ही फास्ट चार्जर बॉक्स के अंदर मिलता है। बात करते हैं अपने Realme X7 Max की, तो इस फोन में भी आपको सेम साइज की बैटरी मिलती है, चार हज़ार पाँच सौ एम एच की बैटरी, टाइप सी का पोर्ट मिलता है, बट ये फोन आपकी फिफ्टी वोट की फास्ट चार्जिंग सपोर्ट करता है एंड आपको फिफ्टी वोट का ही फास्ट चार्जर बॉक्स के अंदर मिलता है। तो बैटरी डिपार्टमेंट में अपना Realme X7 Max थोड़ा सा पीछे रह जाता है। वहीं बात करते हैं अपने Realme 9 Pro Plus के कुछ एक्स्ट्रा फीचर्स की, तो इस फोन में आपको थ्री पॉइंट फाइव एमएम का जैक मिलता है। इधर आपको मेमोरी कार्ड के लिए स्लॉट नहीं मिलता। वन एट्टी टू ग्राम का आपको ये फोन मिलता है, सेवन पॉइंट नाइन एमएम की थिकनेस के साथ, एच डी आर टेन का सपोर्ट मिलता है, गोरिल्ला ग्लास फाइव की प्रोटेक्शन मिल जाती है, सिक्स हंड्रेड नीट्स की पीक ब्राइटनेस मिलती है, सात बैंड मिलता है फाइव जी के, कूलिंग सिस्टम मिल जाता है, Android twelve out of the box मिल जाता है, Realme UI three point O मिलता है, चार सौ ग्यारह की पीपीआई मिलती है, L P D R four X आपको रैम टाइप मिलती है, यूएफएस टू पॉइंट टू का स्टोरेज टाइप मिलता है, स्टीरियो स्पीकर मिलता है, वन एट्टी हर्ट्ज का टच रिस्पॉन्स रेट मिलता है एंड उसी के साथ आपको गोरिल्ला ग्लास फाइव की प्रोटेक्शन भी मिलती है। बात करते हैं अपने Realme X7 Max के कुछ एक्स्ट्रा फीचर्स की, तो इस फोन में आपको थ्री पॉइंट फाइव एमएम का जैक मिल जाता है, डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर मिल जाता है, थ्री सिक्सटी हर्ट्ज का टच टच रिस्पॉन्स रेट मिलता है थ्री सिक्सटी हर्ट्ज का। बाकी इस फोन में आपको फेस अनलॉक का ऑप्शन मिल जाता है, यूएफएस थ्री पॉइंट वन का स्टोरेज टाइप मिलता है, वन नाइन वन नाइन कहाँ से आ गया, one seventy nine, one seventy nine gram का आपको ये फोन मिलता है, एट पॉइंट फोर एमएम की थिकनेस के साथ, Android eleven out of the box मिल जाता है, Realme UI two point O मिलता है। इधर आपको मेमोरी कार्ड के लिए स्लॉट नहीं मिलता, वाइड वाइल एल वन का सपोर्ट मिल जाता है, L P D R four X आपको रैम टाइप मिलती आती है, एच डी आर टेन plus का सपोर्ट मिलता है। इधर आपको स्टीरियो स्पीकर मिल जाता है, वन थाउजेंड नीट्स की पीक ब्राइटनेस मिलती है, ड्रैगन टेल ग्लास की प्रोटेक्शन मिल जाती है, कूलिंग सिस्टम मिलता है एंड उसी के साथ फोन में आपको सात बैंड मिलते हैं फाइव जी के। अभी बात करते हैं वेरिएंट एंड प्राइस की, तो अपने Realme 9 Pro Plus के अंदर आपको सिक्स जीबी की रैम वन ट्वेंटी एट जीबी की रोम मिलती है ट्वेंटी फाइव थाउजेंड पे एंड इधर आपको एट जीबी की रैम वन ट्वेंटी एट जीबी की रोम मिल जाती है सत्ताईस हजार के प्राइस पे। वहीं बात करते हैं अपने Realme X7 Max की, तो इस फोन में आपको एट जीबी की रैम वन ट्वेंटी एट जीबी की रोम मिल जाती है तीस हजार के प्राइस पे। तो ये फोन भाई तीस हजार पे तो बिल्कुल भी बाय मत करना Realme X7 Max। ये फोन आपको इजिली सेल के अंदर बाईस हजार के आसपास का मिल जाता है, तो आप लोग तब इस फोन को बाय कर सकते हो Realme X7 Max को, बट तीस हजार पे बिल्कुल भी बाय मत करना इस फोन को। वहीं बात करते हैं अपने Realme 9 Pro Plus की, तो भाई ये फोन भी ना मेरे को थोड़ा सा ओवर प्राइस लगा, मतलब पच्चीस हजार के हिसाब से काफी सारी चीजें इस फोन में ऊपर नीचे करी गई है, तो ये फोन भी मेरे को इतना कुछ खास वैल्यू फॉर मनी लगा नहीं है। बाकी आप लोग मुझे कमेंट सेक्शन के अंदर बताओगे आपको भाई ये फोन वैल्यू फॉर मनी लगा या नहीं लगा, आपकी कुछ भी राय अगर आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताओ, दोनों ही फोन से जो भी आपको लगता है कि क्या अच्छा है क्या बुरा है, ये चीज आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हो। वैसे हाँ, कमेंट से ऊपर आपको डिस्क्रिप्शन मिल जाता है एंड वहाँ पर आपको फ्री स्टाइल रैप वीडियो का लिंक मिलेगा, तो अगर आप लोग को फ्री स्टाइल रैप वीडियो देखना पसंद है तो डेफिनेटली आप लोग वहाँ पर घूम सकते हो, आपको काफी ज्यादा मजा आने वाला है। एंड अगर आपका कुछ भी डाउट वगैरह है तो आप लोग मुझे इंस्टाग्राम पे मैसेज कर सकते हो, वहाँ पर मैं आपको ऑन the spot reply कर दूंगा। तो अभी बात करते हैं भाई कौन सा फोन किस फील्ड के अंदर आपको बेटर मिलता है। तो सबसे पहले बात करते हैं डिस्प्ले एंड डिजाइन की। तो डिजाइन वाइज तो भाई मेरे को Realme 9 Pro Plus better लगा है, क्योंकि इस फोन में जो आपको बैक मिलते हैं ग्लास की मिलते हैं एंड बैक जो आपको मिलते हैं कलर चेंजिंग बैक मिलती है। बट डिस्प्ले डिपार्टमेंट के अंदर भाई मेरे को Realme X7 Max बढ़िया लगा है, क्योंकि इस फोन में आपको वन ट्वेंटी हर्ट्ज का हाई रिफ्रेश रेट मिलता है। बात करते हैं कैमरे की, तो कैमरा डिपार्टमेंट में ओवरऑल मेरे को भाई Realme 9 Pro Plus better लगा है, क्योंकि ये फोन में जो आपको सेंसर मिलता है आपको नया मिल जाता है। इधर आपको ओ I S भी मिल जाता है एंड आपको लेटेस्ट फोन मिलता है जिस वजह से आपको अपडेट वगैरह लंबे टाइम तक मिलने वाले हैं। बट वहीं अपने Realme X7 Max के पास भी एक प्लस पॉइंट जाता है कि इस फोन में आपको 4K recording का ऑप्शन मिल जाता है 60 FPS पे। बात करते हैं प्रोसेसर की, तो प्रोसेसर डिपार्टमेंट अपना Realme X7 Max by clear cut winner हो जाता है क्योंकि इस फोन में आपको मिलता है MediaTek Dimensity 1200 का प्रोसेसर। वहीं बात करते हैं बैटरी की, तो भाई बैटरी डिपार्टमेंट अपना Realme 9 Pro Plus better हो जाता है क्योंकि इस फोन में आपको ज्यादा फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट मिलता है, 60 वोट की फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट एंड फास्ट चार्जर भी आपको बॉक्स के अंदर मिलता है। वहीं बात करते हैं कुछ एक्स्ट्रा फीचर्स की, शुरुआत करते हैं अपने Realme X7 Max के साथ। तो इस फोन में आपको 360 हर्ट्ज का टच रिस्पॉन्स रेट मिलता है, UFS 3.1 का स्टोरेज टाइप मिलता है, 1000 नीट्स की पीक ब्राइटनेस मिलती है, HDR10+ का भी आपको सपोर्ट मिलता है। वहीं बात करते हैं अपने Realme 9 Pro Plus की, तो इस फोन में आपको Android 12 out of the box मिल जाता है, लेटेस्ट फोन मिलता है, बेटर PPI मिलती है, फोन आपको थोड़ा सा पतला मिल जाता है। तो एक चीज मैं आपको दोबारा से याद दिला देता हूँ कि भाई दोनों फोन आपको इतने कुछ खास वैल्यू फॉर मनी नहीं मिलते हैं। Realme X7 Max अगर आप लोग लेने का सोच रहे हो तो आप लोग इस फोन को सेल के अंदर बाय करना एंड Realme 9 Pro Plus पे भी आप लोग कार्ड वगैरह अप्लाई कर देना, तब आप लोगों को ये फोन तेईस हजार के आसपास का मिल जाएगा। तो दोनों फोन इतने ज्यादा वैल्यू फॉर मनी नहीं है, आप लोग इस प्राइस के अंदर दूसरे फोन भी कंसीडर कर सकते हो, जैसे कि आपको Mi 11i मिल जाता है एंड इसी प्राइस के अंदर आप लोगों को Poco F3 GT भी मिल जाता है। बाकी आप लोग मुझे कमेंट सेक्शन के अंदर बताओगे आपको इन दोनों फोन में से कौन सा फोन अच्छा लगा, कि कुछ भी राय वगैरह आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हो। एंड अगर आपको वीडियो पसंद है तो वीडियो को लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर दो, वीडियो को अपने फ्रेंड के शेयर कर दो, हो सके तो मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लो, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो मिलते हैं कल की किसी बड़ी वीडियो के अंदर, तब तक के लिए बाय।